Hello guys, welcome to e learning with Heena ma'am channel. हमने आपको पता है कि एक क्विक रिवीजन स्टार्ट किया है, उसी क्विक रिवीजन में आज हम बात करेंगे पुष्प सज्जा। यानी पुष्प सज्जा एक ऐसा टॉपिक है जिस पर हर बार दो या तीन क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। या दो तीन क्वेश्चन आपको नंबर देकर जाएँगे, ये बिल्कुल कंफर्म होता है। तो आज हम पढ़ेंगे पुष्प सज्जा से संबंधित कुछ बातें, महत्वपूर्ण तथ्य जो आपके एग्जाम में आपको दो नंबर दिलाकर जाएँगे। तो आज से ही हमने ये श्रृंखला स्टार्ट की है क्विक रिवीजन में, यानी ऐसा रिवीजन जो आपके लिए क्या हो, इफ़ेक्टिव हो, साथ के साथ आपके लिए महत्वपूर्ण भी हो और आपको मार्क्स दिलाने वाला भी हो। तो बात करते हैं अगर हम पुष्प सज्जा की, तो पुष्प सज्जा के हम बैकग्राउंड को देखते हैं, उसके इतिहास को देखते हैं, तो ये क्या था, सोलहवीं सदी से में हुआ है, यानी सोलहवीं सदी में आया। और इसको क्या था, बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा जो जो लाने वाले थे बौद्ध भिक्षु थे, मगर इसका जो फैलाव था यानी इसका जो विस्तार था वो किसने किया, तो इसका जो विस्तार था वो किया जापानी लोगों ने। तो यानी इसको बड़े स्तर पे किसने फैलाया, तो वो थे जापानी लोग। और ये कौन सी सदी में आया, तो सोलहवीं शताब्दी सदी में आया और बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा इसे शुरू किया गया। तो ये पुष्प सज्जा का विकास जो था, उसका डेवलपमेंट जो था, उसकी ग्रोथ जो थी वो जापानी लोगों ने फैलाई, इसीलिए इसको जापानी सज्जा भी कहते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं, इसका हमने इतिहास देख लिया, अब हम इसका देखते हैं शाब्दिक अर्थ, यानी पुष्प सज्जा का क्या शाब्दिक अर्थ है, तो वो जान लीजिए। पुष्प सज्जा यानी पुष्प माने होता है फूल, इस तरह से इसे देखिए आपका है पुष्प सज्जा। पुष्प माने होता है आपका फूल, और फूल के बाद आप सज्जा को किस तरह रखते हैं, विचार पूर्वक रखना। सज्जा का अर्थ होता है विचार पूर्वक रखना, कोई भी चीज़ है उसको विचार करना कि कहाँ रखी जाए, किधर रखी जाए, जब वो ज़्यादा इफेक्टिव लगेगी। तो यानी विचार पूर्वक रखना ही क्या है, पुष्प सज्जा है। यह है इसका शाब्दिक अर्थ। ठीक है, अगर आ भी जाए एग्जाम में कि पुष्प सज्जा का अर्थ होता है फूलों को रखना, फूलों को विचार पूर्वक रखना, फूलों को व्यवस्थित रखना तथा फूलों को ऐसे ही रख देना, तो फूलों को विचार पूर्वक रखना। ठीक है, ये होता है पुष्प सज्जा का जापानी मीनिंग्स। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हमने इतना देख लिया, अब हमें क्या करना है कि हमने जो पुष्प सज्जा है यानी जापानी सज्जा, उसके हम तीन क्या देखेंगे, वो देखेंगे तीन चरण है इसके पुष्प सज्जा के, यानी फूल को किस तरह हम डेकोरेट कर सकते हैं, इसको तीन चरणों में बांटा गया है। आपका पहला उसका नाम है, आपका पहला है हमारा सिन, दूसरा है सो और तीसरा हाइकी। हाइकी, सिन, सो, ये तीनों ही अपने आप में महत्वपूर्ण है। अगर सिन की बात की जाए तो ये स्वर को प्रदर्शित करता है, ये रिप्रेजेंट को करता है, गॉड को। सो की बात की जाए तो ये मानव को रिप्रेजेंट करता है, और हाइकी की बात की जाए तो ये पृथ्वी को रिप्रेजेंट करता है। यानी इस समय समझिए कि बीच में कौन है, मेन है, यानी हम लोग हैं, पीपुल्स हैं, इस तरह समझिए, बीच में पीपुल है, ऊपर गॉड है और नीचे आपका अर्थ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि कौन है, ये तीन पार्टों में इस तरह रखा गया है जापानी सज्जा को। आप देख ही पा रहे होंगे कि डायग्राम में आपको दिखाया जा रहा है कि गमले की तरह। तो यहाँ यानी ऊपर वाला जो पार्ट है वो आपका सिन हो गया। सिन क्या होता है? सबसे ऊंचा होता है। तो गॉड का स्थान कहाँ होता है? सबसे ऊंचा होता है। सौ का क्या है? गॉड की जस्ट बाद में कौन है? मानव है, क्योंकि मानव ही गॉड को मानता है। नीचे चलते हैं तो फिर कौन आ जाता है? हाइकी यानी पृथ्वी, यानी मानव किस पर रहता है? पृथ्वी पर। मानव के ऊपर कौन है? गॉड। तो इस तरह इन्होंने इसको माना है पुष्प सज्जा को। तो यहाँ पे हमने पुष्प सज्जा की बात की है और देखते हैं इसके क्या होता है। तो यानी इस तरह इसमें पूछा जाता है कि जो 90 डिग्री अंश पर बनता है वो कौन होता है? वो हमारा सिन होता है। ये नब्बे नब्बे अंश पर बनता है, ठीक है। अगर बात की जाए 45 अंश पर कौन बनता है तो वो हमारा सौ बनता है 45 अंश पर, ठीक है। अगर बात की जाए हाइकी को आपका साबकी भी कहीं कहीं कहते हैं, मगर हाइकी बहुत ज़्यादा प्रचलन में है शब्द। तो ये बनता हमारा पिचहत्तर अंश पर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दिखाया भी है कि कौन कितने अंश पर बन रहा है, इसमें आप देख पा रहे हैं, क्योंकि ये नब्बे पे है, एकदम राइट एंगल होता है ये ये आपका पैंतालीस अंश पर बनना है, ये आपका पिछहत्तर अंश पर बनना है। इस तरह फूलों को डेकोरेट किया जाता है। यहाँ पे आप समझ देख ही पा रहे होंगे, इस डायग्राम को हम थोड़ा बड़े फॉर्म में देख लेते हैं। तो इस तरह बना, ये हमारा हो गया सिन जो गॉड को प्रेजेंट करता है, ये हमारा हो गया आपका क्या है, ये हमारा इस तरह बना लीजिए पैंतालीस अंश का, तो ये हमारा सौ है। पूछा जाता है कि जापानी सज्जा में कौन पैंतालीस अंश पर होता है तो सौ होता है। जापानी सज्जा में कौन क्या होता है, नब्बे अंश पर होता है तो वो सिन होता है। जापानी सज्जा में कौन पिचहत्तर अंश पर होता है तो वो हाइकी होता है, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, इसको रिप्रेजेंट करा जाता है। ऐसी कौन सी रेखा है जिसमें क्या है दस सेंटीग्रेड का वेरिएंटर इधर उधर चल सकता है, तो वो है सिन। सिन में क्या होता है, दस का जो बैरियर है वो इधर उधर चल सकता है, यानी नब्बे के इधर उधर कर सकते हैं, यानी ये हो गया आपका नब्बे सिन। और सिन में क्या है कि आपका क्या है, दस का इधर उधर चल सकता है, तो इधर भी चल सकता है, इधर भी चल सकता है। जापानी पुष्प सज्जा में तीन लाइनों का प्रयोग किया जाता है। पूछा जाता है जापानी पुष्प सज्जा में कितनी लाइनों का प्रयोग किया जाता है, तो वो आपको तीन दिखा दी, सिन, सो और हाइकी, ठीक है। पॉइंटों में याद होना चाहिए सिन, सो और हाइकी, क्योंकि ये हमें एक नंबर दिलाकर जाएगा। ये आपके पिछले एग्जाम में आ चुका है 2016 के में, यानी आपका सी सी टू टू सज्जा। तो ये सी टू टू सज्जा क्या है ये पूछा गया है, तो इसमें स्थानांतरण नहीं करते हैं, ये स्थानांतरण विरोधी सज्जा है। इस तरह इसमें आंसर था कि स्थान स्थान स्थानांतरण विरोधी सज्जा है, उसी जगह फूल लगाते लगाकर क्या करते हैं, लगाते हैं।
यानी ये आपका कोई समझिए प्लेटफॉर्म में इसको डेकोरेट करना है तो यहाँ पे क्या स्थान नहीं बदलेंगे, इसी पर ही इस तरह फूल लगा दिए जाएँगे। तो ये क्या है, स्थान विरोधी विरोधी, स्थानांतर विरोधी सज्जा, यानी यहाँ पे स्थान नहीं बदलते, उसी प्लेस पर, उसी आपके बेस पर क्या करते हैं, फूलों को सजा ही दिया जाता है आपका सिक्स टू टू सज्जा में। नेक्स्ट देखते हैं इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को और जापानी सज्जा के, वो है टोकोनामा। टोकोनामा और आपका है इकेबाना, ये दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण है, पूछे जा चुके हैं। इकेबाना को तो दो बार पूछ लिया गया है, टोकोबाना को भी पूछ लिया गया है। तो ये जापानी शब्द है, पहले तो आप ये देखिए इकोबाना और टोको, टोकोना, टोकोनामा, ठीक है। तो टोकोनामा कहाँ है, ये कोई भी जैसे हमारे यहाँ का पूजा स्थल होता है और अगर हम उसको फूलों से डेकोरेट कर दें तो वही हो जाएगा टोकोनामा जापानी प्रथा में, ठीक है। यहाँ पर कोई भी पूजा स्थल जिसे फूलों से सजाया जा रहा हो उसे जापानी में टोकोनामा कहते हैं। जैसे हम अपने मंदिर को, जैसे बिहारी जी हैं, उनके यहाँ बिहारी जी के मंदिर को फूलों से सजा दिया जाता है तो वो हो गया जापानी भाषा में टोकोनामा, ठीक है। इस तरह समझिए इसे। इकेबाना क्या है, जीवित फूल। जैसे जैन लोग मानते हैं कि फूलों में क्या होता है, जीवन होता है, यानी फूल भी एक जीव है, इसीलिए इन्हें तोड़ना नहीं चाहिए। तो जीवित फूल कहा जाता है इकोबाना को, यानी जब तक फूल जीवित है उसको इकोबाना कहा जाएगा। जीवित इंसान भी कहीं कहीं मिलता है, ये भी क्या है आपका जापानी शब्द है। नेक्स्ट देखिए, जापानी लोग पुष्प सज्जा में सिन को जितना ऊँचा रखते हैं उस सज्जा को उतना ही अधिक शुभ माना जाता है। यानी हमने जितना ऊँचा सिन को रखा है वो पुष्प सज्जा उतनी ही अधिक शुभ है और क्या है, प्रभावशाली है लोगों के लिए और मन्नतों को पूरा करने वाली भी मानी जाती है, क्योंकि भगवान के पास जो उनका संदेश जल्दी पहुंचेगा। सिन का मतलब होता है कि जितना वो ऊँचा होगा उतनी जल्दी गॉड के पास उसका शुभ संदेश पहुंचेगा। अब देख लेते हैं इस जो टॉपिक अभी पढ़ा है हमने क्विक रिवीजन में, उससे बनने वाले सवालों को, यानी कितनी लाइनों का प्रयोग होता है जापानी सज्जा में, तो वो आपको पता है तीन का। लंबी रेखा किसको प्रदर्शित करती है, तो वो आपका है सिन को लंबी रेखा प्रदर्शित करती है, ठीक है। तो सिन को क्या प्रेजेंट, सिन किसको प्रेजेंटेड करता है, तो गॉड को प्रेजेंटेशन प्रेजेंट करता है। नीचे रेखा किसको प्रदर्शित करती है, तो ये पृथ्वी को प्रदर्शित करती है। जापानी पुष्प सज्जा में कितनी रेखाएँ हैं, तो तीन हैं। पैंतालीस डिग्री के कोण पर कौन सी रेखा होती है, तो वो होती है सो, यानी मानव वाली, ठीक है। पैंतालीस डिग्री के पर कौन होती है, सो होती है, सो पैंतालीस डिग्री के कोण पर होती है, ठीक है। दस का परिवर्तन किसमें संभव है, तो वो नब्बे डिग्री वाली रेखा में यानी सिन में संभव है। दस का परिवर्तन इधर उधर कर दिया जाए तो पता नहीं पड़ता। टोकोनामा क्या है, तो टोकोनामा क्या है, मंदिर को सजा दे, फूलों से मंदिर को सजा देना जापानी भाषा में टोकोनामा है। इकोबाना क्या है, जीवित फूल है या जीवित आपका इंसान है इकोनामा।
जीवित यहाँ पे देखिए साफ साफ कहा है जीवित इंसान या जीवित फूल, इकोबाना, ठीक है। तो इकोबाना क्या है? जीवित आपका फूल है। इस तरह इसे याद रखिए कि जीवित फूल को इकोनामा, इकोबाना कहते हैं। अगर मंदिर में सजा दिया जाए, फूलों को मंदिर से सजा दिया जाए, यानी फूलों से हम पूरे मंदिर को डेकोरेट करते हैं, तो वो होता है टोकोनामा, ठीक है। फिर पिचहत्तर डिग्री के कोण पर कौन सी रेखा खींची जाती है? तो पिचहत्तर के कोण पर कौन सी होती है जिसमें पृथ्वी होती है आपका, तो आपको बताना है कि कौन सी रेखा है, तो वो हमारी कौन सी है, आपको ये भी बताना है। यहाँ पे हमने देखी थी कि कौन सी रेखा है वो, तो आपकी है हाइकी, जिसको हमने पिचहत्तर डिग्री पर देखा है। यहाँ पे देखिए पिचहत्तर डिग्री पर हमने कौन सा देखा है, हाइकी को हमने पिचहत्तर डिग्री पर देखा है, यानी पिचहत्तर के कोण पर कौन सी रेखा है, तो वो हमारी है हाइकी, ठीक है। हाइकी किसको रिप्रेजेंट करती है, तो पृथ्वी को बताती है। नब्बे डिग्री के कोण पर कौन सी रेखा है, तो वो हमारी नब्बे डिग्री के कोण पर रेखा जो है वो हमारी सिन रेखा, ठीक है। जापानी सज्जा से हर बार एक क्वेश्चन बनता है, जापान, जापान का पुष्प सज्जा में योगदान क्या है, तो इसने क्या करा, पुष्प सज्जा को विस्तार रूप दिया है। सज्जा का आरंभ कब हुआ, तो सोलहवीं शताब्दी में, और किसके द्वारा हुआ, तो वो आपको पता ही है कि बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा इसका आरंभ हुआ। तो आई होप जो कंटेंट था उससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन पढ़ लिए। सता आपका सिट टू सज्जा, सिट टू सज्जा जो थी वो आपने पढ़ ली कि वो क्या है, स्थानांतरण विरोधी सज्जा है, यानी जहाँ जिस प्लेस को, जिस बेसमेंट बेस को हमें डेकोरेट करना होता है उसी बेस पर हम फूलों को चिपका देते हैं, अलग से कुछ नहीं करते, तो वो हमारी होती है सिट्टू सज्जा। तो आई होप आपको क्विक रिवीजन ये पसंद आया होगा, और पसंद आया हो तो शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तथा इसी तरह का अब हम क्विक रिवीजन करेंगे क्योंकि एग्जाम बिल्कुल नज़दीक है। तो आपका बस एक ही टारगेट, एक ही डे, एक ही लक्ष्य होना चाहिए, वो हमारा है हंड्रेड प्लस। तो क्या होगा, उससे आपकी एक सीट को कोई रोक नहीं सकता। तो टेक केयर, अपना ध्यान रखिए तथा अपने सब्जेक्ट से जुड़े रहिए। धन्यवाद।